हेलो स्टूडेंट, आज हम डिस्कस करने वाले CONTROL AND CO-ORDINATION chapter के बारे में, वो भी बोर्ड के रिगार्डिंग। तो देखो, CONTROL AND CO-ORDINATION chapter की बात करें तो सबसे पहले अपन पढ़ते हैं इसमें प्लांट का CONTROL AND CO-ORDINATION। तो प्लांट में जो CONTROL AND CO-ORDINATION होता है वो किसके थ्रू होता है? केमिकल के थ्रू होता है, है ना। इसमें केमिकल CONTROL AND CO-ORDINATION होता है, नर्वस CONTROL AND CO-ORDINATION नहीं होता है, ठीक है। तो केमिकल के बारे में पढ़ते हैं। देखो, सबसे पहले मूवमेंट पढ़ते हैं कि प्लांट में जो मूवमेंट होते हैं वो कैसे होते हैं, ठीक है। Plant do not have nervous system. देखो, जैसे मैंने बताया कि प्लांट में नर्वस सिस्टम नहीं होता है, ठीक है। उसके बाद में plant use only hormones for producing reaction for external stimulus. External stimulus के बिहाफ पे ही क्या करते हैं वो केमिकल जनरेट करते हैं और उसी की वजह से क्या करते हैं वो, अ, कोऑर्डिनेशन, अ, मतलब क्या बोलते हैं, ग्रोथ को शो करते हैं, ठीक है। दस plant react to stimulus in very limited way, और ऐसा ये कैसे करते हैं, बहुत लिमिटेड वे में करते हैं, ठीक है। उसके बाद में अगर बात करें स्टिमुली, स्टिमुली क्या होता है, अ, जो एक्सटर्नल इन्वायरमेंट की वजह से अपने को जो भी, अ, एक्सटर्नल इन्वायरमेंट के अकॉर्डिंग अपना जो भी बॉडी में रिस्पॉन्स होता है उसी को क्या बोलते हैं अपन, स्टिमुलस बोलते हैं, ठीक है। उसे क्या बोलते हैं अपन, स्टिमुलस। जैसे कि आपने देखा होगा कि प्लांट, प्लांट की बात करें तो प्लांट में वो, अ, सनलाइट के अकॉर्डिंग क्या करते हैं, अपने को मूव करते हैं, है ना। अ, ग्रेविटी के अकॉर्डिंग अपने को मूव करते हैं, वाटर के अकॉर्डिंग मूव करते हैं, तो वो क्या करते हैं, वो, अ, रिस्पॉन्स शो करते हैं किसी चीज़ के लिए, तो उसी को क्या बोलते हैं अपन, स्टिमुलस, ठीक है। इसके बाद में अगर बात करें तो plant movements made in response to external stimulus. External stimulus के बेसिस पे दो तरीके के मूवमेंट होते हैं, ट्रॉपिक मूवमेंट और नेस्टिक मूवमेंट। ट्रॉपिक मूवमेंट और नेस्टिक मूवमेंट। ट्रॉपिक मूवमेंट की बात करें, ट्रॉपिक मूवमेंट या ट्रॉपिज्म, तो क्या होता है, a growth movement of a plant part response to an external, external stimulus. अब एक्सटर्नल स्टिमुलस के बिहाफ पे अगर क्या कर रहा है, प्लांट का कोई भी पार्ट ग्रोथ कर रहा है, तो उसके क्या बोलते हैं अपन, ट्रॉपिज्म, ठीक है। Which the direction of stimulus is determined, उसकी डायरेक्शन क्या है अपने को पता है, ठीक है। जैसे कि अपन ने देखा है कि, अ, लाइट या तो, अ, जैसे रूट सिस्टम की बात करें, रूट सिस्टम, रूट सिस्टम पता है, उसके बाद में शूट सिस्टम, ठीक है, शूट सिस्टम। अब देखो ट्रॉपिक मूवमेंट है तो उसमें क्या है, डायरेक्शन ऑफ स्टिमुलस अपने को क्या है, डिटरमाइंड है, अपने को पता है कि स्टिमुलस किस डायरेक्शन से आ रहा है। जैसे कि बात करें रूट और, अ, लाइट के, अ, बिहाफ पे बात करते हैं, लाइट के बिहाफ पे तो बताओ इसमें जो लाइट की बिहाफ पे रूट सिस्टम ग्रो करेगा वो कैसे करेगा? उसके अपोजिट ग्रो करेगा, जिधर से स्टिमुलस आ रहा है उसके क्या करेगा? अपोजिट ग्रो करेगा। जबकि शूट सिस्टम क्या करेगा? शूट सिस्टम उसकी टुवर्ड्स ग्रो करेगा, उसकी तरफ ग्रो करेगा। तो वो क्या डायरेक्शन अपने को पता है कि सन से आ रहा है तो किधर की मूव कर रहा है, अपोजिट या उसकी तरफ मूव कर रहा है, टुवर्ड्स मूव कर रहा है या अपोजिट मूव कर रहा है, ठीक है। तो इसके लिए अपने को क्या है, अपने को पता है कि उसकी ग्रोथ कैसे होनी है, उसकी अपने को डायरेक्शन पता है। तो वो कौन सा मूवमेंट होता है? ट्रॉपिक मूवमेंट होता है। कौन सा मूवमेंट होता है? ट्रॉपिक मूवमेंट होता है, ठीक है। Tropic movement is a directional movement, जैसे कि बताया डायरेक्शनल मूवमेंट होता है, ठीक है, और कॉज बाय ग्रोथ, ग्रोथ की वजह से होता है, ठीक है। उसके बाद में अगर बात करें स्टिमुलस अगर लाइट है तो क्या बोलेंगे उसको? फोटोट्रोपिज्म। अगर स्टिमुलस ग्रेविटी है तो क्या बोलेंगे उसको? जियोट्रोपिज्म, है ना। और अगर केमिकल की वजह से हो रहा है तो उसे क्या बोलेंगे? कीमोट्रोपिज्म। और वाटर की वजह से हो रहा है तो हाइड्रोट्रोपिज्म, ठीक है। उसी तरीके से अगर टच सेंसेशन से हो रहा है तो उसे क्या बोलेंगे अपन? थिग्मोट्रोपिज्म बोलेंगे, ठीक है। अब एक एक करके इनको देख लेते हैं। फोटोट्रोपिज्म क्या होता है? The response of the plant to light. किधर मूव कर रहा है? ये लाइट की तरफ मूव कर रहा है, ठीक है। If the plant part move toward light is called phototropism, ठीक है। लाइट की तरफ मूव कर रहा है तो उसे क्या बोलेंगे? फोटोट्रोपिज्म। अगर लाइट की तरफ मूव कर रहा है तो उसे क्या बोलेंगे? पॉजिटिव। और लाइट के अपोजिट कर रहा है तो उसे क्या बोलेंगे? नेगेटिव फोटोट्रोपिज्म, ठीक है। उसके बाद में जियोट्रोपिज्म की बात करें तो जियोट्रोपिज्म किसके अकॉर्डिंग मूव कर रहा है? ग्रेविटी के अकॉर्डिंग मूव कर रहा है। ग्रेविटी के अकॉर्डिंग कर रहा है तो उसे क्या बोलेंगे? जियोट्रोपिज्म। और अगर वो ग्रेविटी की तरफ मूव कर रहा है तो उसे क्या बोलेंगे? पॉजिटिव। और ग्रेविटी के अपोजिट मूव कर रहा है तो उसे क्या बोलेंगे? क्या बोलेंगे? ग्रेविटी के अपोजिट कर रहा है तो उसे क्या बोलेंगे? नेगेटिव जियोट्रोपिज्म। देख, जैसे कि पॉजिटिव जियोट्रोपिज्म क्या होगा? रूट सिस्टम। और नेगेटिव जियोट्रोपिज्म क्या होगा? शूट सिस्टम, ठीक है। अगर बात करें कीमोट्रोपिज्म, कीमोट्रोपिज्म किसके थ्रू होता है? केमिकल के थ्रू, ठीक है, केमिकल के थ्रू, ठीक है। अब देखो इसमें पोलन ट्यूब ग्रो करता है toward sugary substance chemical secrete by the ripen stigma. Stigma एक केमिकल रिलीज करता है जिसके अकॉर्डिंग ही क्या करता है, पोलन ट्यूब का फॉर्मेशन होगा। और पोलन ट्यूब कहाँ तक जाएगी? ओवरी तक जाएगी। वो कैसे जाएगी? इस केमिकल के थ्रू ही उसको फॉलो करती हुई कहाँ तक जाएगी? ओवरी तक मूव करेगी। तो इसको क्या बोला अपन ने, जो पोलन ट्यूब का मूवमेंट है वो कैसा मूवमेंट है? कीमोट्रोपिज्म, ठीक है। उसके बाद में हाइड्रोट्रोपिज्म, अगर वाटर पे डिपेंडेंट है तो उसे क्या बोलेंगे? हाइड्रोट्रोपिज्म, ठीक है। जैसे कि रूट किधर की तरफ मूव करे, वाटर की तरफ मूव करती है, है ना, तो वो क्या है? पॉजिटिव। और शूट किधर की तरफ मूव करता है, वाटर के अपोजिट, तो वो क्या है?
नेगेटिव, ठीक है। अगर थिग्मोट्रोपिज्म की बात करें, थिग्मो मतलब टच, टच से रिलेटेड है तो उसे क्या बोलेंगे? थिग्मोट्रोपिज्म, ठीक है। जैसे कि टेंड्रिल्स, टेंड्रिल्स अब सपोर्ट के साथ मूव करते हैं तो वो जहाँ उसको सपोर्ट मिलता है उसका सेंसेशन लेके क्या करते हैं, वो मूव करते जाते हैं, ठीक है। तो उसे क्या बोला अपन ने? थिग्मोट्रोपिज्म। टच के अराउंड से मूव कर रहे हैं तो उसे क्या बोला? थिग्मोट्रोपिज्म। अब टच की तरफ मूव कर रहा है तो उसे क्या बोलेंगे? पॉजिटिव, और टच के अपोजिट जा रहा है तो उसे क्या बोलेंगे? नेगेटिव, ठीक है। अगर बात करें नेस्टिक मूवमेंट की, नेस्टिक मूवमेंट क्या होता है? रिस्पॉन्स होता है एक्सटर्नल एक्सटर्नल स्टिमुलस से, इसका जो डायरेक्शन होता है वो डिटरमाइन नहीं होता है। स्टिमुलस मिलता है लेकिन उसका डायरेक्शन डिटरमाइन नहीं होता है, वो किधर से भी हो सकता है, है ना। डायरेक्शन उसका, जैसे कि मान लो सन से स्टिमुलस मिला और आ, जैसे मूव कर दिया कोई चीज़ ने, आ, कोई फ्लावर है उसने क्या कर लिया, अपने आप को ओपन कर लिया, ठीक है। तो ओपन करने का उसका स्टिमुलस तो मिला है उसको, लेकिन उसका डायरेक्शन फिक्स नहीं है कि उसको किधर से मिला है और फ्लावर क्या हो गया, ओपन हो गया, तो वो क्या होगा, नेस्टिक मूवमेंट, ठीक है। The folding of leaf of sensitive part, जैसे कि आपने मिमोसा पुडिका का एग्जाम्पल देखा होगा, उसमें क्या होता है कि आ, वो थिग्मोट्रोपिस थिग्मोनेस्टिक होता है, मतलब वो टच के रिगार्डिंग सेंस करता है, ठीक है। जैसे अपन उसकी पत्तियों को टच करते हैं वो क्या हो जाती है, मुरझा जाती है, ड्रूप हो जाती है। क्यों? क्योंकि उसमें से ऑस्मोसिस, एक्सोस्मोसिस हो जाता है, इस वजह से वो फिनोमेना अलग है पूरा, ठीक है। उसकी वजह से अगर उसको बोलेंगे तो उसको क्या बोलेंगे अपन, थिग्मोनेस्टिक मूवमेंट बोलेंगे, ठीक है। Thigmonastic, the non directional movement of a plant part. कैसा मूवमेंट है? नॉन डायरेक्शनल मूवमेंट है, किधर की तरफ भी। अब उसमें टच का पर्टिकुलर सेंस नहीं होता है कि टच कहाँ से क्या है, वो पूरी लीफ ही क्या करती है, उसकी सारी लीफ क्या हो जाती है, ड्रूप हो जाती है, है ना। तो उसमें ये पता नहीं चलता है कि टच किया है तो टच किस डायरेक्शन में किया, ठीक है। इसलिए उसको क्या बोलते हैं अपन, नेस्टिक, ठीक है। फोटोनेस्टिक की बात करें तो जैसा मैंने बताया फ्लावर ओपन हो जाता है तो वो किसमें होता है, फोटो के लाइट के रिगार्डिंग हो रहा है तो उसे क्या बोला अपन ने, फोटोनेस्टिक बोला, ठीक है। अगर इसके बाद में बात करें प्लांट हार्मोन की, प्लांट हार्मोन क्या होते हैं, कुछ ऐसे केमिकल्स बनते हैं प्लांट के अंदर जो क्या करते हैं उसकी ग्रोथ को मेंटेन करते हैं, ठीक है। उन्हें क्या बोलते हैं अपन, फाइटो हार्मोन बोलते हैं, है ना। तो देखो, the growth regulator are important chemical effect growth. Growth regulator क्या होते हैं, ग्रोथ रेगुलेटर वो होते हैं जो प्लांट की ग्रोथ में हेल्प करते हैं, है ना। और ग्रोथ प्रमोटर, ठीक है, और ग्रोथ इनिबिटर दो तरीके के होते हैं, एक तो ग्रोथ को बढ़ाते हैं और एक ग्रोथ को क्या करते हैं, रोकते हैं, ठीक है। ग्रोथ प्रमोटर की बात करें तो कौन कौन से होते हैं, ऑक्सिन, जिब्रेलिन, साइटोकाइनिन्स और अगर बात करें ग्रोथ इनिबिटर की तो कौन-कौन से होगा, इथाइलिन और एब्सिसिक एसिड, ठीक है। ये क्या होते हैं, प्लांट ग्रोथ इनहिबिटर्स होते हैं, ठीक है। सबके एक एक करके देख लेते हैं क्या क्या होते हैं। देखो ऑक्सिन की बात करें तो ऑक्सिन क्या होता है, auxin promote elongation and growth. Auxin क्या करता है, प्लांट की ग्रोथ कराता है। ऑक्सिन जो होता है वो प्लांट की टिप पे प्रेजेंट होता है। जैसे कि ये प्लांट है और इसका जो टिप है, जितनी भी ब्रांचेस है सबकी टिप पे क्या प्रेजेंट है, ऑक्सिन प्रेजेंट है। और वो क्या कर रहा है, प्लांट के इलोंगेशन में हेल्प करता है। किसमें हेल्प करता है, इलोंगेशन में हेल्प करता है और ग्रोथ में हेल्प करता है। This are produced in apical meristem. कहाँ पे प्रेजेंट होता है, जैसा मैंने बताया एपिकल पे प्रेजेंट होता है, ठीक है, tip of root and stem, ठीक है। आ, उसके बाद में देखो ये ऑक्सिन जो होता है, ये देखो यहाँ पे ऑक्सिन प्रेजेंट होता है, ठीक है, जो लाइट की तरफ क्या करता है, लाइट के अपोजिट मूव कराता है, ठीक है। जैसे कर्वेचर मूवमेंट वगैरह शो होते हैं था, तो जिधर की तरफ ऑक्सिन होता है उधर उधर से क्या होता है, ये इधर की तरफ ऑक्सिन है तो ये इधर की तरफ ऑक्सिन है तो ये इधर बैंड हो गया, ठीक है, लाइट की वजह से, ठीक है। उसके बाद में अगर पार्थेनोकार्पी की बात करें तो ये भी कौन कराता है, ऑक्सिन। इसमें क्या होता है, नेचुरल और artificial induced production of fruit without fertilization. अगर फ्रूट का फॉर्मेशन हो रहा है विदाउट फर्टिलाइजेशन तो उसे क्या बोलेंगे अपन, पार्थेनोकार्पी बोलेंगे। फ्रूट फ्रूट का फॉर्मेशन विदाउट फर्टिलाइजेशन हो रहा है तो उसे क्या बोलेंगे अपन, पार्थेनोकार्पी बोलेंगे, ठीक है। Parthenocarpy is a phenomena of development of seedless fruit. Seedless fruits के डेवलपमेंट को एक फिनोमेना होता है, उसे क्या बोलते हैं अपन, पार्थेनोकार्पी बोलते हैं। This phenomena is applied on a seed bearing plant like grapes, banana, papaya and tomato. किस पे अप्लाई होता है ये, grapes, banana, papaya and tomato पे ये अप्लीकेबल होता है। अगर ऑक्सिन की बात करें तो वीडीसाइड की तरह भी काम में आता है, जैसे कि अपन ने सुना है two four D, two four D, two four D एक वीडीसाइड है जो क्या करता है, वीड को कंट्रोल करता है, ठीक है। फुल फॉर्म इसका हो जाएगा two four dichloro phenoxy acetic acid, ठीक है। अगर बात करें जिब्रेलिन की तो जिब्रेलिन क्या होता है, जिब्रेलिन भी क्या करता है, इंक्रीज में, एलोंगेशन में हेल्प करता है, लेकिन ये कर्वेचर मूवमेंट शो नहीं करता है। ये क्या करता है, जो जेनेटिकली ड्वार्फ प्लांट होते हैं उनको क्या करता है, इलोंगेशन में हेल्प करता है, उनको लंबा करता है, ठीक है। किसमें हेल्प करता है ये, जेनेटिकली जो ड्वार्फ प्लांट है उनको क्या करता है, ये इलोंगेटेड करता है, उनको लंबा करता है, ठीक है। उसके बाद में अगर बात करें साइटोकाइनिन की, तो साइटोकाइनिन क्या है, केमिकली Basic growth hormone promote cell division in plant. इस किसको ग्रोथ करता है ये, अ, किसको प्रमोट करता है ये? सेल Division को प्रमोट करता है, ठीक है, सेल ग्रोथ को प्रमोट करता है और मेनली क्या करता है ये? साइटोकाइनेसिस में हेल्प करता है, है ना, साइटोकाइनेसिस में हेल्प करता है मतलब साइटोप्लाज्म के Division में हेल्प करता है, ठीक है, इसलिए इसका नाम भी क्या है? साइटोकाइनिन, ठीक है। इथाइलिन की बात करें तो इथाइलिन कैसा हार्मोन है? इथाइलिन गैसियस हार्मोन है जो फ्रूट की रिपनिंग में हेल्प करता है। किसमें? फ्रूट के पकने के टाइम पे प्रोड्यूस होता है और उसी में इस, उसी में हेल्प भी करता है, ठीक है। देखो फंक्शन ऑफ इथाइलिन की बात करें तो फ्रूट रिपनिंग में हेल्प करता है, ठीक है, और क्या करता है? एब्सिशन लेयर्स में हेल्प करता है, मतलब, अ, जो, अ, प्लांट के जो लीव्स, फ्लावर और फ्रूट है इनको क्या करता है? एक्सेलरेट करता है, है ना। इसके बाद में एब्सिसिक एसिड की बात करें तो क्या होता है इसका फंक्शन? एब्सिसिक एसिड का फंक्शन होता है ग्रोथ में हेल्प करता है, ठीक है, सेंसेशन में हेल्प करता है, ये प्लांट की एजिंग में हेल्प करता है, है ना। प्लांट की जो, प्लांट की जो एजिंग होती है उसी को क्या बोलते हैं अपन? सेंसेशन बोलते हैं। और किसमें हेल्प करता है? एब्सेशन में हेल्प करता है। एब्सेशन क्या होता है? लीफ, फ्लावर और फ्रूट एंड, uh, कॉजिंग एजिंग। जो, uh, एक टाइम पीरियड पे जो प्लांट अपने सारे, uh, लीव्स को, uh, गिरा देता है, फॉल कर देता है और फिर उसके बाद में उसमें नई जो लीफ, अ, जनरेट होती है और नया प्लांट वापस से एवरग्रीन हो जाता है, तो उसी को क्या बोलते हैं? एब्सेशन बोलते हैं, ठीक है। तो इसमें भी कौन हेल्प करता है? एब्सिसिक एसिड हेल्प करता है, ठीक है। तो ये प्लांट हार्मोन के बारे में हो गया, प्लांट के मूवमेंट के बारे में हो गया। तो अगली जो भी क्लास आएगी उसमें अपन एनिमल के बाद, एनिमल के बारे में बात करेंगे, उसमें CONTROL AND CO-ORDINATION और उसके बाद में कुछ अपने प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चंस है CONTROL AND CO-ORDINATION के बिहाफ पे उनकी स्टडी करेंगे, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही।